This Excel sheet is created by me. अगर आप इसमें अपने पॉइंटर्स डालते हो, इस वीडियो को पूरा देखना है कि कैसे पॉइंटर्स डालना है, कैसे पॉइंटर नहीं डालना है, और अगर आपको ये बॉर्डर लिंक या सेफ पे डिनोट करता है तो आपको IITB का फॉर्म भरना चाहिए। अगर नहीं डिनोट करता है ना, आपको लगता है कि आपके कुछ गट फीलिंग्स आपको बोल रही है, आपको IITB भरना चाहिए, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। मैं आपसे बोलूंगा वीडियो को पूरा देखिए, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं शुरू से। बहुत ही अच्छा नहीं, सबसे बेस्ट IIT इसको माना जाता है if we talk about the DMS और the management programme. अगर आप जो भी बात कर लो, मैं आपसे ये बात नहीं करना चाहता हूं कि इसमें कितने लड़के हैं, कितनी लड़कियां हैं, कितनी प्लेसमेंट गई थी, क्या गई थी, क्या नहीं गई थी, because ये सब तो बातें आप जब वहां ज्वाइन करना जाओगे तो आपको समझ में आनी चाहिए। When you are going to compare to B school तो आपको ध्यान में रखना चाहिए। अभी जो मैटर है, should you apply in IITB or not, because it has some cost. इसका कुछ कॉस्ट होता है, फॉर्म कॉस्ट होता है, एंड हमें फॉर्म्स के पैसेज को सही जगह इन्वेस्ट करने होती है। Yes, you did it right, thinking of IITB the best IIT without engineering, ये पॉसिबल है because उनके सिलेक्शन क्राइटेरिया में रखा हुआ है कि if you are graduate you could apply. हम इसी को देखते हैं बेस्ड ऑन the RTI में बहुत सारा डेटा आपको दूंगा, एंड उसके बाद ये जो गेम है, ये गेम है कंपोजिट स्कोर का। It's not a game of the CAT percentile. CAT percentile for the IITB could be misleading because यहां पे क्या है, कंपोजिट स्कोर का गेम चल रहा है। हम उस कंपोजिट स्कोर के बारे में बात करेंगे। मैं आपसे कुछ फाइल शेयर करूंगा जिसे आप कंपोजिट स्कोर निकाल सकते हो and then you self check कर सकते हो आप कि आखिर आपको IITB में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं IITB की कहानी। सबसे पहले चलते हैं कि IITB actually SJMSOM is all about क्या चलता है क्या नहीं चलता, उनकी वेबसाइट। सो इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है बहुत प्यारा सा है because IITB का कैंपस आपके पास है, आपको और क्या चाहिए, ब्रांड है एक, तो ब्रांड पुल्स ब्रांड, ये जो स्ट्रेटेजी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। It doesn't mean कि ओनली IIMs में ही सब कुछ बेस्ट होता है, even IITB and IITD जो ये दो बिग नेम्स हैं in the IITs for the MBA, ये काफी सारे बड़े-बड़े ब्रांड्स को पुल करते हैं due to its own brand. हमने ये बात की कि ये काफी अच्छा है, बहुत अच्छा चल रहा है इनका IITB का। अब एडमिशंस क्राइटेरिया इनका क्या है जो इनकी वेबसाइट पे है, जो आपको पता है, मैं जिसमें कुछ बातें आपको पॉइंट आउट कर देता हूं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बैचलर डिग्री और the master degree with at least 60% marks, 55% for this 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 आपका होना चाहिए। और ये लिखा हुआ out of 10 from the universities in this this this. आपके पास क्या है जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि आप बैचलर डिग्री हो आपके पास या मास्टर डिग्री हो, आप अप्लाई कर सकते हो, be it any bachelor degree, bachelor in the science हो, आर्ट्स हो, ह्यूमैनिटीज हो, या आपके पास कल्चर हो, या बीटेक हो, या बीई हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। Even you are C A, C S, C F S, I C W F, R M भी हो, फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री के साथ हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। ये लिखा हुआ है with first class bachelor degree having secured 60% marks आप अप्लाई कर सकते हो इसमें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम आगे चलते हैं। क्राइटेरिया आपका सिलेक्शन क्या है शॉर्ट लिस्टिंग के लिए। शॉर्ट लिस्टिंग के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, for the general you have 90, 80, 80, 80, ये तो होना ही पड़ेगा।
अगर आपके पास 80, 80, 80 और 90 है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, तभी आपका शॉर्टलिस्ट होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। If you have not 80, 80, 80 तो IITB चांसेस है ऑलमोस्ट निल कि आपको कॉल्स नहीं दे। तो आपके पास सेक्शनल कट ऑफ हो और द ओवरऑल परसेंटाइल हो तो आपको अप्लाई करना चाहिए। इफ अगर आपका कंपोजिट स्कोर एक लेवल के ऊपर है तो। How do you find the composite score? या आप अपनी कैटेगरी देख लेना कि आप अप्लाई कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। पहला क्राइटेरिया है कि आपको इसको फुलफिल करना होगा। अगर आपको इसको फुलफिल करना होगा तभी आप आगे बढ़ सकते हो। Then आपको लेना क्या होगा, कंपोजिट स्कोर। CAT, CAT का भी 70% वेटेज है, बहुत बड़ा वेटेज है CAT स्कोर का। That is not the CAT percentile, CAT overall scaled score का वेटेज है। Then the twelfth 5%, graduation 5% है। जेंडर डाइवर्सिटी, अगर आप फीमेल हो तो 10 पॉइंट्स आपको इसी तरह मिल जाएगा। पोस्ट ग्रेजुएट और प्रोफेशनल अगर आपके पास कुछ डिग्री है और that is full complete degree, half degree नहीं तो 5 पॉइंट्स मिल जाएगा। वर्क एक्सपीरियंस का भी मैक्सिमम 5 पॉइंट्स आपको मिलता है। बट यहाँ पे एक कैच है, अगर इतने ज्यादा मंथ से ज्यादा का वर्क एक्स हुआ तो आपको 0 पॉइंट मिलेगा। बट इसका ये मतलब नहीं है कि इससे ज्यादा मंथ का वर्क एक्स को वो नहीं लेंगे, वो लेंगे बट पॉइंट्स आपको नहीं देंगे। Female candidate 3% weightage awarded for the post graduate, 5% awarded for the professional degree है। CAT का क्या है, 70% वेटेज है। अगर आपका CAT score 70% will be given to the candidates overall the scaled score, not the percentile, scaled score. It will be calculated like CAT score, candidates scaled score divided by 198, 198 could be the maximum score जो इनको मान रहे हैं, into 70. आप अपने CAT स्कोर को 198 से डिवाइड करोगे, into 70 में मल्टीप्लाई करोगे तो आपका जो CAT स्कोर होगा वही आपका CAT स्कोर कंपोजिट आगे यूज होगा। Then 10% for the twelfth, twelfth में भी जो क्या है, the formula calculating the 10 weightage of the academics ऐसे है। एकेडमिक्स का 10% जाता है, ट्वेल्थ का आपका 5% है। अगर आप साइंस हो तो उसका अपना फॉर्मूला है, अगर आप कॉमर्स हो तो उसका अपना फॉर्मूला है। वेटेज वैल्यू साइंस के लिए 65% का वेटेज जा रहा है कि मिनिमम 65% होना चाहिए तो पॉइंट मिलेगा। कॉमर्स के लिए 60% एंड आर्ट एंड स्ट्रीम के लिए 55%, मतलब यहां पे भी वेटेज दिया जा रहा है स्ट्रीम वाइज। तो ये एकेडमिक वेटेज है, इससे भी फॉर्मूले में काफी चेंज होता है। Then graduation में 5% आपका पॉइंट मिल रहा है, 5% for the tenth, twelfth and the 5% for the graduation. If you are from the engineering, basic science और द कॉमर्स, तीनों को एक ही तरह ट्रीट कर रहे हैं। अगर आप कॉमर्स हो या बेसिक साइंस आपका है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स अगर आपका कुछ है और इंजीनियरिंग हो तो आपको 65% से आपका पॉइंट्स मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपके पास कुछ प्रोफेशनल डिग्री है, C A, C S, C F A, तो आपको अपना पॉइंट मिलेगा। मेडिसिन एंड आर्ट्स का अपना पॉइंट्स मिलता है आपका। सी ए, सी एस का जो होता है सिक्स, आपका जो अगर प्रोफेशनल डिग्री है तो 55% से आपका ग्रेजुएशन स्टार्ट हो जाता है। मेडिसिन का अपना पॉइंट्स मिलता है अगर आपके पास है तो। आप इसी तरह बाकी पॉइंट्स भी ले सकते हैं।
एंड आपको नॉर्मल एवरेज लेना है कि आपका एवरेज क्या चल रहा है, उसका फॉर्मूला है कि आप इस फॉर्मूले से फॉर्म फिल कीजिएगा कि दिस अपॉन दिस टोटल है। एंड आगे हम चलते हैं, अगर आप सीए हो, डिसिप्लिन है, एमबीबीएस है, कुछ और भी हो, जेंडर डाइवर्सिटी के लिए 10% मार्क्स आपको मिल रहा है। पीजी अगर आपका है तो 3% मार्क्स आपको मिलेगा। अगर आप एमटेक हो, एमई हो, एमडी हो, एमएस हो, एमए हो, एमएससी हो, एमसी हो, लाइक आप अगर मास्टर्स हो तो आपको 3% 3 पॉइंट अवार्ड होता है। बट अगर आपके पास CS, CS, CFA, CWA, FRM है तो 5 पॉइंट्स आपको मिलते हैं इसके लिए, चाहे तो आप इसमें आओगे या इसमें आओगे। वर्क एक्सपीरियंस का यहां पे देखिए क्या है कि 48 मंथ से अगर आपका ज्यादा वर्क एक्सपीरियंस है तो आपको 0 पॉइंट मिलता है। मतलब वो नहीं चाहते हैं कि 48 से ज्यादा लोग आए, ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं। वो बोलते हैं कि 48 से ज्यादा आप 0 मार्क्स यहां पे लो, अगर बाकी में आपके स्कोर्स ज्यादा है और फुल कंपोजिट स्कोर आपका अगर एक बेस पॉइंट से ज्यादा है जो स्क्रूटनी के लिए हमने बनाएंगे या सारे फॉर्म्स फिल करने के बाद आएंगे तो डेफिनेटली आपको कॉल आएगी। वो नहीं बोल रहे हैं कि 48 से हम नहीं लेंगे, बट वो पॉइंट नहीं दे रहे हैं। देन इन्होंने कहा फिर फाइनल सिलेक्शन स्कोर्स के लिए आपका क्या देखेंगे, this is what calls. Final selection score को हम देखेंगे बाद में, वो आपका CAT ओवरऑल परसेंटाइल स्कोर होगा एंड उसके बाद पर्सनल इंटरव्यूज का आपका स्कोर होगा और कैंडिडेट्स प्रोफाइल होगी, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन आपका क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। तो ये तो आपका होगा फाइनल सिलेक्शन के लिए। अभी क्या है, आपको फॉर्म्स फिल करने चाहिए नहीं करने चाहिए। अगर आपका कंपोजिट स्कोर एक बेस पॉइंट से ज्यादा है, और बेस पॉइंट मैं मान कहा रहा हूं, मैं बेस पॉइंट लास्ट ईयर के डेटा से मान रहा हूं कि लास्ट ईयर उन्होंने किस पे कॉल की थी, अगर हम उसको बेस पॉइंट मान के आगे बढ़ना स्टार्ट कर दे तो ये हमें कुछ एक डेटा मिलना स्टार्ट होगा। तो what is a composite score, हम कंपोजिट स्कोर कैलकुलेट कैसे कर रहे हैं? For this I have created Excel sheet. आप इस तरह से एक्सेल सीट खुद से क्रिएट कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि नहीं आपको एक्सेल सीट बना बनाए मिल जाए तो आप उसमें भी आप उसको इसको शेयर करने की मैं बहुत जल्द कोशिश करूंगा कि आपके पास ये एक्सेल सीट हो, आप इसमें बस फिल कर दो, आपका डेटा पूरा हो जाएगा। लाइक CAT में मान लो कि CAT में किसी का 60 मार्क्स आया है, दैट इज स्केल्ड स्कोर क्या है 60 मार्क्स, तो उसको 21.21 का पॉइंट मिलेगा। ट्वेल्थ में समवन इज गेटिंग, मान लो वो साइंस का बैकग्राउंड का था, अगर कॉमर्स होगा तो आप यहां पे फिल करना, आर्ट्स होगा तो यहां फिल करना, आपके जो भी होंगे मैं इसको शेयर कर दूंगा। अगर साइंस होगा तो यहां पे फिल करना, कॉमर्स होगा तो यहां फिल करना, आर्ट्स होगा तो यहां फिल करना। मैंने कहा साइंस का था और इसको 78 थोड़े से कम मार्क्स आ गए ट्वेल्थ में, चलिए ठीक है। ग्रेजुएशन भी उसका साइंस ही का था और उसको ग्रेजुएशन में मार्क्स आ गए 70, मैंने कहा ठीक है। जेंडर डाइवर्सिटी में वो क्या है, मेल है, मेल, उसे कुछ पॉइंट नहीं मिले। उसके पास प्रोफेशनल डिग्री नहीं है, उसके पास क्या है, प्रोफेशनल डिग्री नहीं है। वर्क एक्सपीरियंस उसके पास मान लो कि 24 मंथ्स का है, तो टोटल पॉइंट्स उसके कितने मिले, 29, वो सेफ नहीं है, माइनस वन, दैट मीन्स वो सेफ नहीं है।
अगर यहां पे ये माइनस वन होता है तो सेफ नहीं है, मतलब उन्हें फॉर्म फिल जनरली नहीं करना चाहिए, बॉर्डर लाइन केस चल रहा है। अगर जीरो होता तो उन्हें फॉर्म फिल करना चाहिए था, या प्लस वन होता तो उन्हें फॉर्म फिल करना चाहिए था। तो for this I would say कि आपको अगर आपके इतने स्कोर हैं तो आप बहुत रिस्की हो, अगर आप जनरल हो तो बहुत रिस्क पे हो। तो मैं आपसे नहीं बोलूंगा कि आप फॉर्म फिल कीजिए, आप रिस्क ले सकते हो, आप चाह सकते हो कि फॉर्म फिल करना तो आप फिल करो, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। अब मैं आपसे बोलता हूं कि मैं थोड़े से चेंज करना स्टार्ट करता हूं। चलो मार्क्स मेरे कितने बन रहे हैं, मार्क्स मेरे बन रहे हैं, बन रहे हैं 70 इन अ CAT, और मैं इंजीनियर हूं और मैंने यहां पे 85 मार्क्स सिक्योर किया है। Then उसके बाद फिर से मैंने इंजीनियरिंग की और इंजीनियरिंग में मेरे जो मार्क्स बन रहे हैं ग्रेजुएशन में वो 70 मार्क्स ही बन रहे हैं, नॉर्मल यही चलता रहता है। और मैं फीमेल हूं तो आई राइट एफ, मैं फीमेल हूं। तो हमें क्या करना चाहिए, जैसे ही आपने इसको चेंज किया, your this is the 43, आप सेफ हो। सेफ हो इसका क्या मतलब है, आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। सिंस आपका ये जो कंपोजिट स्कोर है आप सेफ हो तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। आप इस टाइप से मैं एक्सेल शीट आपको भेज देता हूं। अब इसमें बहुत कुछ आपको फॉर्मूला दिखेगा कि मैंने किसको देखा किसको नहीं देखा। तो अगर मैं इस पे जाता हूं तो ये हम लोगों का आता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो मैंने 32 को फॉर द जनरल, मैंने जनरल के लिए जो पूरा बनाया जनरल के लिए बनाया है कि 32 से कम में प्रॉब्लम है। अब मैंने कहा कि आप इसको कैसे ले रहे हो, आप इसको कैसे ले रहे हो, कैसे ले रहे हो, इसका क्या मतलब है। हमने जो ये कंपोजिट स्कोर का बेस पॉइंट लिखा उसके लिए सेफ स्कोर के लिए मैंने क्या किया, RTI डाला। बिकॉज आपको पता है कि मैं कोई भी बात करता हूं तो विद द डेटा बात करता हूं। अगर डेटा मुझको बोलती है कि मुझको आगे बढ़ना चाहिए तो मैं आगे बढ़ूंगा। इवन समटाइम्स ऐसा भी होता है कि डेटा बोलती है आगे मत बढ़ो, बट गट फीलिंग बोलता है कि आगे बढ़ो तो आगे जाना चाहिए। Gut feelings many times data के ऊपर हावी होता है अगर आप डिसीजंस पर्सनल लेवल पे ले रहे हो तो। बाकी डेटा तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने देखा क्या, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे तो पता चला यही कि CAT परसेंटाइल मिसलीडिंग हो सकता है, तो बाकी डेटा देखते हैं। Number of candidate short listed, हो सकता है आपको ये नहीं दिख रहा हो, candidate for the category. Last year general के लिए 1059 शॉर्ट लिस्ट हुए थे, ओबीसी के लिए 227 थे, एससी के लिए 153 थे, एसटी में 9 कैंडिडेट थे, पीडब्ल्यूडी 11 था, ईडब्ल्यूएस 61 था। ये लास्ट ईयर शॉर्ट लिस्ट हुए थे। Now the minimum composite required to get shortlist for the PI round across the centre, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर मिनिमम कितना था, 36.6 was the minimum for the general. तो अगर आपका कंपोजिट स्कोर 36.6 या 35 के पास भी है तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए, टेक अ रिस्क, आप रिस्क ले सकते हैं, आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। ओबीसी के लिए क्या डेटा है, यही अगर आप ओबीसी में हो आपका कंपोजिट स्कोर 33 बन रहा है उस एक्सेल सीट के थ्रू तो आपको फॉर्म भरना चाहिए। अगर आप एससी हो आपका कंपोजिट स्कोर 24 बन रहा है तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। एसटी है मतलब आप इसे बॉर्डर लाइन पे है, पीडब्ल्यूडी का भी 24 है, ईडब्ल्यूएस का 36 है।
मतलब जनरल और ईडब्ल्यूएस मोर और लेस एक ही लेवल पे है आईटीबी के लिए। अगर आपका, अगर आप जनरल हो या ईडब्ल्यूएस है, आपका 35 का कंपोजिट स्कोर बन रहा है तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए बिकॉज आप बॉर्डर लाइन पे हो। हो सकता है कुछ अप एंड डाउन चले, ये मेरा गट फीलिंग है, बट एनी हाउ अगर आपका 37 38 स्कोर बन रहा है कंपोजिट तो डेफिनेटली आप फॉर्म फिल कीजिए। आप बॉर्डर लाइन से थोड़ा सा ऊपर हैं तो भरना ही चाहिए। अगर आप ओबीसी हो एंड आपका स्कोर 32 भी हो रहा है तो आपको फॉर्म्स भरने चाहिए। 24, 24, 24, अगर आपका स्कोर 23 भी हो रहा है and you belongs to SC, ST, PWD, forms भरने चाहिए। दो फाइनल सिलेक्शन जो जनरल का हुआ है वो 49 पे हुआ है। आप बोल सकते हो कि आपका 49 से ऊपर है, डेफिनेटली 99 अगर कुछ आपका स्कोर आ रहा है तो फाइनल सिलेक्शन होने के चांसेस यहां पे बहुत ज्यादा होंगे। लोअर पे कॉल्स आती है, कन्वर्ट करने के चांसेस थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं। I do accept for this because उनका बहुत ज्यादा वेटेज है CAT स्कोर को। तो क्या मुझको फॉर्म भरना चाहिए, नहीं भरना चाहिए? मैं आपको बोलूंगा यहां पे we are going to use gut feeling कि नहीं, मैं इंटरव्यू को इतना अच्छा कर दूंगा कि फॉर्म्स कंप्लीट हो जाएगा। One of my student was in the section जिनका ये कन्वर्ट हुआ है इन दिस, उन्होंने बहुत कुछ अपनी फाइट मारी थी लाइफ में। कभी मैं उसका स्टोरी भी आपको शेयर करूंगा। लास्ट ईयर का वो क्लासरूम स्टूडेंट है, right now in the ITB। उन्होंने बहुत फाइट मारी थी, इंटरव्यूज को भी बहुत अच्छा किया था हमारे साथ कम्युनल एनवायरनमेंट में, और उन्होंने बेस्ट देने की कोशिश की थी। ओबीसी का 44 है, 32 है एंड ईडब्ल्यूएस का 48 है। तो ये तो कन्वर्ट है। कन्वर्ट को मैं बोलूंगा कि गट फीलिंग पे लेके जाते हैं, पहले फॉर्म भरते हैं, कॉल्स तो आएगी, कॉल्स आएगी, अपना बेस्ट देंगे, और वहां पे अगर हमने इतना अच्छा दे दिया, वैट पीआई, पीआई अगर हमने बहुत अच्छा दे दिया, तो हो सकता है कि सारे फेवर्स हमारे साथ आना स्टार्ट हो जाए, ये डेटा अप्स एंड डाउन जाए। ये जो डेटा है this one is computer generated data, इसमें आपका कोई रोल नहीं है। आपने CAT दे दिया, आपकी एकेडमिक्स, आपकी प्रोफाइल के बेस पे ये कॉल्स आ रहा है, यहां पे आपके इंटरव्यू का भी रोल होता है। तो मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि इफ यू हैव 35 प्लस तभी आप फॉर्म्स भरो। अगर आपके पास 48 प्लस है तो आप बहुत अच्छे से तैयारी करो, यहां पे भी अच्छे से तैयारी करो, फॉर्म्स होगा। बट अगर आपका इस कंपोजिट स्कोर 35 से कम आ रहा है, आप जनरल हो, तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा फॉर्म भरने के लिए, क्योंकि फाइनल सिलेक्शन में इतने अप्स एंड डाउन नहीं होते हैं। 36, 37 को आप खींच के 49 पे लेके जा सकते हो। Last admission across the category and the result, ये जो है ये कंपोजिट स्कोर आपका कैसे कैलकुलेट हुआ है, ये जो कंपोजिट स्कोर है, आपको एक बात मैं फिर से बता दूं कि यहां पे इंटरव्यूज के लिए कंपोजिट स्कोर अलग क्रिएट करते हैं। देखिए composite score for the graduation, ये आपका था क्या कॉलिंग और सिलेक्शन का। जब आप आगे जाते हो, और आपसे मैंने बोला था कि आगे भी एक चीज है जिसको मैंने डिस्कस नहीं किया, CAT ओवरऑल स्कोर ग्रेजुएशन 6%, ये आपका चल रहा है, वर्क एक्सपीरियंस है, एंड आपके पास कॉल्स आता है। जस्ट वन सेकेंड, प्रोफाइल में यहां देखो, यहां क्या है, ये एक नया कंपोजिट स्कोर होता है, final selection merit list preparation for this selected offering MBA program IIT Bombay. Composite score ये नया क्रिएट होता है जिसमें 42% वेटेज आपका CAT का होता है और 42% वेटेज आपका पर्सनल इंटरव्यू का होता है। एंड कैंडिडेट प्रोफाइल नीचे बहुत सारा डिटेल दिया हुआ है। तो यहां पे जो मैं बात कर रहा हूं ये दोनों अलग-अलग कंपोजिट स्कोर की बात हो रही है। यहां जो कंपोजिट स्कोर की बात हो रही है, जो अभी हम बात कर रहे हैं उसमें देख रहे हैं, ऐसा नहीं है कि 36 37 वाला कन्वर्ट यहां पे नहीं कर पाएगा। ये जो 49 डेटा दिया हुआ है ना, ये कंपोजिट स्कोर बाद का है after interview. That's CAT score 42.5, then you have a 42.5 of the PI and the profile. इस चीज को मैं आपसे बोलता हूं कि अभी आप नेग्लेक्ट कीजिए, ये आपके लिए आपके काम का नहीं है। आपके काम का क्या है? आपके काम का ये है। अगर आपका कंपोजिट स्कोर इस ब्रैकेट में लाई करता है, that is 35 for the general, 32 for the OBC, SC, ST and the PWD, EWS के लिए भी 35, तो आपको फॉर्म्स फिल करने चाहिए। अगर आपका ये बोलता है फॉर्म्स फिल करने चाहिए तो फॉर्म फिल करने चाहिए। बाकी हम लोग देखते क्या है, the final waiting list movement 463 हुई थी लास्ट ईयर, बहुत ज्यादा वेटिंग लिस्ट मूवमेंट हुआ था 463 and so on. 128 for the general OBC, 103 for the SC ST, 5 for this PWD। ये सिंस उन्होंने इमेज भेजा है तो इसको स्क्रॉल करके डालने में फट रहा है। बैच स्ट्रेंथ आपको पता है 87 का है। अब minimum CAT percentile for the candidate offered admissions across the, मतलब उन बच्चों का जिनका एडमिशंस हुआ था, ऑफर्ड हुआ था, जनरल में 91.09 पे कन्वर्ट हुआ है, ये याद रखिएगा। मतलब इवन अगर आपका CAT कम है and you are in the composite score scale, अगर आप कंपोजिट में सेफ दिखा रहा है तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। ओबीसी में ये 92 है, सरप्राइजिंगली ओबीसी में ज्यादा बच-, मतलब हायर रैंक पे कन्वर्ट हुआ है, that is final convert. SC में ये 73 है, एसटी में 75 है, पीडब्ल्यूडी में 85 है, ईडब्ल्यूएस में 95 है, ईडब्ल्यूएस में 95 है। तो अगर आपको लगता है कि ईडब्ल्यूएस होने से आपको कुछ फायदा होता है तो फायदा होता है। ये जो डेटा है ना 91, 92 और 95, ये डेटा है फाइनल कन्वर्ट का। I am not talking about the calls का। कॉल्स कम डेटा पे भी आपके आ सकते हैं, that what I am saying. Calls come data पे भी आपके आ सकते हैं जो कि दिख रहे हैं आपके कॉल्स मोरलेस। ये हम बात कर रहे हैं क्या कॉल्स की, कॉल्स कम पे भी आ सकते हैं। हो सकता है कि जब कॉल्स हमारी इन लोगों को जब मिली थी कॉल्स, उन्होंने जब कन्वर्ट और फाइट मारा तो इस कैटेगरी में ज्यादा अच्छे बच्चे उन्हें मिल गए, तो कंपोजिट स्कोर उस टाइप से जज होता है। तो आप इससे मत ये देखना कि जनरल 91 पे कन्वर्ट किया है, हो सकता है वो फीमेल हो, कुछ उनके पास आर्ट्स ह्यूमैनिटीज हो तो उनको ज्यादा पॉइंट्स मिल रहा होगा करने का। तो ये सब जो डेटा है अभी आपके लिए मिसलीडिंग है। आफ्टर इंटरव्यू जब मैं कंपेयर करूंगा कि आपका क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, किस कॉलेज में आपको जाना चाहिए, किस कॉलेज में आपको नहीं जाना चाहिए, तो ये सब डेटा हेल्प करता है। आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, this value, actually this value. अगर आप इस वैल्यूज में फॉल करते हो तो डेफिनेटली आपको फॉर्म्स फिल करने चाहिए। मैं आपको फिर से बता दूं, अगर इस चार्ट में ये जो एक्सेल सीट है आपका, जिसको मैंने क्या लिखा है, मैंने बेस माना है 32, बट ये 32 को मैं 35, 35 मैंने बेस माना है। अगर आपका 35 है फॉर द जनरल, अगर आपका 35 है फॉर द जनरल तो आपको फॉर्म भरना चाहिए। तो मैंने आपसे क्या कहा, अगर इस एक्सेल सीट जो मैंने क्रिएट किया है, आप अपने पॉइंट्स डालिए, साइंस का यहां, कॉमर्स का यहां, आर्ट्स का यहां, आप अपने स्ट्रीम को डालो, आप अपने ग्रेजुएशन के मार्क्स डालो, engineering, science and the commerce, this this this. अगर आप मेल हो तो एम लिखो, फीमेल हो तो एफ लिखो। अगर आपने एमटेक या मास्टर्स में कुछ भी किया है तो यहां पे एम डालोगे आप। अगर आपने C F A, F R M कुछ भी किया है तो यहां पे सी डालोगे। एंड वर्केक्स का मंथ डालना। अगर आपको ये सेफ बताता है तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। अगर आपको ये बॉर्डर लाइन भी बताता है, बॉर्डर लिंक पे हो आप, that is line और द लिंक, अगर आप बॉर्डर लिंक पे भी हो, लिंकिंग कर रहा है आपका, तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए। अगर आपको ये माइनस वन बताता है तो फॉर्म आपको फिल नहीं करना चाहिए। तो अब देखते हैं इस पूरे वीडियो में आपने क्या-क्या सीखा, क्या नहीं सीखा। मैं चाहूंगा कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत कुछ आपको सीखने का मौका मिलता है हमेशा। तो this one is all about this data. अगर आपके कोई भी डाउट हो तो feel free to ping me on this comment box, इस यूट्यूब चैनल के या इस वीडियो के कमेंट में आप पिंग कर सकते हो, या मुझको टेलीग्राम या फेसबुक जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उस, उसमें भी पिंग करके मुझसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकते हो कि मुझको करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। बाकी भी बहुत सारे आईटीज के और बाकी बी स्कूल्स के वीडियोस मैं लेके आता रहूंगा अलॉन्ग विथ मेरे मैथ्स कॉन्सेप्ट या इन्फॉर्मेशन इसी चैनल पे आपको मिलती रहेगी। आप देते रहिए अपना बेस्ट, क्योंकि मैंने आपको बेस्ट देने का वादा किया है। And if you want to go for the how to prepare and the how to start interviews, एक स्मॉल वीडियो मैंने अपलोड कर दी है जिसका भी लिंक यहां पे दिख रहा होगा या आपके कार्ट में दिख रहा होगा। आप देते रहो अपना बेस्ट, क्योंकि अगर जब तक आप बेस्ट नहीं दोगे बेस्ट रिजल्ट नहीं मिलेगा। Myself Amiya, God bless you, happy learning and मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेशन या कॉन्सेप्ट के साथ बहुत जल्द। Bye bye.